जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, जो शुक्र देवता अभी तक यानी 31 मार्च 2024 रविवार के दिन शाम को चार बजकर चौवन मिनट तक कुंभ राशि में विराजमान थे, वो शुक्र देवता एक इकतीस मार्च को ही चार बजकर चौवन मिनट पर ही कुंभ राशि को छोड़कर meen rashi में प्रवेश कर जाएंगे। और meen rashi में प्रवेश करना यानी अपनी उच्च राशि में चले जाएंगे। और जब ये उच्च राशि में चले जाएंगे तो मुझे आप सबको यानी मेष राशि से लेकर meen rashi वाले व्यक्तियों को, एरीज ज़ोडिएक साइन से लेकर Pisces ज़ोडिएक साइन वाले व्यक्तियों को किस प्रकार से अपना आशीर्वाद प्रदान करेंगे या फिर कष्ट प्रदान करेंगे, परेशानियां देने वाले हैं। तो इस सब जानकारी को लेकर मैं गुरु रजनीश ऋषि, स्वामी राज ऋषि के साथ आज पुनः उपस्थित हुआ हूं शनि पीठ मंदिर सोलह बटा चौबीस ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली में। इससे पहले कि मैं इस चर्चा को आगे बढ़ाऊं, मैं उन सभी लोगों को जिनका आज जन्मदिन है या मैरिज एनिवर्सरी है या उनकी जिंदगी का आज कोई बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, उन सभी लोगों को इस शनि पीठ के पीठाधीश भगवान शनिदेव की तरफ से, अपनी तरफ से एवं स्वामी राज ऋषि की तरफ से शुभ कामनाएं प्रदान करता हूं, मंगल कामना करता हूं कि आपके जीवन में सुख, शांति और सौभाग्य की वर्षा सदैव प्राप्त होती रहे आपको। इसके साथ ही जब ये शुक्र देवता कुंभ राशि से निकलकर meen rashi में प्रवेश कर रहे होंगे तो उस समय आसमान में अलग-अलग ग्रहों की क्या स्थितियां थी, वो कौन-कौन सी राशि में विराजमान थे। तो आइए नजर डालते हैं आसमान में ग्रहों की स्थिति के ऊपर। उस समय आसमान में सिंह राशि उदय हो रखी थी, केतु महाराज कन्या राशि में विराजमान है, चंद्र देवता वृश्चिक राशि में विराजमान है, मंगल देवता और शनि देवता कुंभ राशि में विराजमान है, सूर्य महाराज, राहु महाराज और shukr grah ये तीनों meen rashi में विराजमान है, बृहस्पति ग्रह और बुध ग्रह मेष राशि में विराजमान है। और यहां बैठकर ये सभी ग्रह विभिन्न प्रकार से आपको प्रभावित कर रहे हैं। बात करूंगा मैं meen rashi वाले व्यक्तियों के बारे में। meen rashi यानी Pisces ज़ोडिएक साइन वाले व्यक्तियों, ये जो ग्रहण की स्थिति बन रही है, ये ग्रहण की स्थिति पहले ही आपके सिर पर बन रही थी और यहां पर शुक्र देवता का उच्च का हो जाना आपके लिए एक अच्छे योग का निर्माण करता है। इस योग के फलस्वरूप कहीं ना कहीं आपको जीवन में खुशियों की प्राप्ति अवश्य होगी, क्योंकि जब इस प्रकार के योग बनते हैं तो कुछ देने के लिए ही बनते हैं। तो ये जो समय है इसका लाभ उठाने का प्रयास करिएगा ताकि आपके जीवन में निरंतर सुख, शांति और सौभाग्य की वर्षा होती रहे। हालांकि आपका इस समय जो अट्रैक्शन है विपरीत सेक्स की तरफ बहुत तेजी से बढ़ेगा। इन दिनों थोड़ा सा बुखार भी आपको छाया रहेगा, विपरीत सेक्स वाले व्यक्ति के आकर्षण का बुखार भी आपको छाया रहेगा, तो थोड़ा सा संभलना भी है। और यहाँ पर मैं उन सभी लोगों से कहना चाहूंगा जो किसी भी समस्या से परेशान हैं, उनसे उन पर, उनकी परेशानियों का हल नहीं निकल रहा है, तो ऐसी स्थिति में हमारे शनि पीठ मंदिर सोलह बटा चौबीस ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली में जो जनता दरबार लगता है शुक्रवार को एवं शनिवार को, उस जनता दरबार में आप मुझसे या स्वामी राज ऋषि से पर्सनली मिलकर, यानी यहाँ आप जब शनि पीठ मंदिर सोलह बटा चौबीस ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली आएंगे, वीडियो कॉल पर अपॉइंटमेंट लेके, जनता दरबार की अपॉइंटमेंट लेके, तो आप निश्चित रूप से आप हमसे मिलेंगे उस अपॉइंटमेंट वाले समय पर, और हम आपकी परेशानियों को सुनकर उसके हिसाब से आपको वैदिक एस्ट्रोलॉजी के उपाय सजेस्ट करेंगे। उन उपायों को करने से धीमे धीमे आपकी जीवन में परिवर्तन आने लगेगा, आपकी परेशानियां, आपकी दरिद्रता दूर होने लगेगी और खुशियां और चेहरे की चमक, उन्नति और प्रगति का रास्ता आपके लिए खुल जाएगा। तो फिर देर किस बात की है? स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर अभी कॉल करके अपना शुक्रवार का या शनिवार का जनता दरबार अभी बुक करिए। और इसके साथ ही आप सभी लोगों से कहना चाहूंगा, जिन लोगों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस मेरे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।
मैं विकास बिहार का रहने वाला हूँ। मैं नोएडा में जॉब करता हूँ और मैं अपने स्वास्थ्य को लेकर बहुत चिंतित था, बहुत परेशान था। हमने बहुत सारे इलाज करवा लिए थे, मेरा स्वास्थ्य लगातार गिरता जा रहा था और जाके गुरु जी से मिला। उन्होंने मुझे बाजूबंद पहनने की सलाह दी और बोले कि धीरे धीरे करके तुम्हारा जो समस्या है वो टलता रहेगा। मैं आज पूर्ण रूप से स्वस्थ हूँ और आज मैं बहुत खुश हूँ। जय शनिदेव।
इसके साथ ही उन सभी व्यक्तियों के लिए जो शादी योग्य हो चुके हैं, उन सभी युवक युवतियों के लिए जो इस समय पर शादी योग्य हो रखे हैं, या उनके माता-पिता के लिए या उनके भाई बहनों के लिए मैं एक शुभ सूचना लेकर यहां उपस्थित हुआ हूं कि हमारे शनि पीठ मंदिर की तरफ से एक नई वेबसाइट लॉन्च हुई है जिसका नाम है W W W marriage biodata dot app, A double P app. आप इस वेबसाइट पर जाकर अपनी शादी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट भी अपना मैरिज बायोडेटा बना सकते हैं। वहां पर आपको सजेशन भी मिलेगा कि आपको क्या-क्या फॉर्म में देना चाहिए जिससे आप जो प्रस्पेक्टिव जीवन साथी है उसे ढंग से इंप्रेस करके अपने लिए सुयोग्य जीवन साथी तलाश करने में समर्थ हो सकें। तो आप अभी W W W dot marriage biodata dot app पर जाकर अपना marriage biodata free of cost भी बना सकते हैं, या किसी अच्छे टेम्पलेट पर बनाना है तो एक बहुत मामूली सी कॉस्ट देकर अपना बायोडेटा बना सकते हैं, पीडीएफ या वैसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। जय शनिदेव।